नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल। अपनी हथेली की रेखाओं को जानिए। ये महत्वपूर्ण हो जाता है हस्तरेखा देखने या दिखाने से पूर्व कि आप अपनी रेखाओं को भली भांति जानें, भांति जानें अच्छी प्रकार से। तो आइए आज के अंक में हम करेंगे कि आयु रेखा, जिसे लाइफ लाइन, जीवन रेखा इत्यादि कहा जाता है, जिस पे हम उम्र की गणना करते हैं, उस रेखा को के विषय में जानते हैं। तो ये तो इसको हम जब भी देखते हैं तो चार प्रकार से महत्वपूर्ण रूप से देख, देखा जाता है। ऐसे तो हम जानते हैं कि जीवन रेखा हमारी यहाँ पर से इस प्रकार से शुरू होती है और यहाँ आती है, लेकिन इसको देखने का जो महत्वपूर्ण चीज़ है इसका उद्गम स्थान के आधार पर देखते हैं कि ये निकल कहाँ से रहा है। पहला आता है कि हमारा उद्गम स्थान के आधार पर तो ये निकलता है। कई बार होता है क्या है कि ये क्षेत्र हमारा गुरु का क्षेत्र होता है, ध्यान दें ये गुरु का क्षेत्र होता है। यहाँ पे हमारी इस प्रकार से hriday Rekha होती है और यहाँ हमारी हेडलाइन होती है, चलिए mastishk Rekha, ये गुरु का क्षेत्र होता है। तो कई बार किसी जातक के हथेली में हम देखते हैं कि उद्गम के स्थान पर जब देखते हैं तो ये हो देखते हैं कि ये गुरु क्षेत्र से निकलता हुआ प्रतीत होता है इस प्रकार से। तो गुरु क्षेत्र से निकलती हुई जीवन रेखा बहुत अच्छी और उच्च सफलता देने वाली मानी जाती है, पहला नंबर। अब है कि ये मध्य से निकलता हो, जनरली जो देखा जाता है अधिकतर हाथों में हमने देखा है कि ये यहाँ पर से ही निकलता है, मतलब गुरु पर्वत के ठीक नीचे से और अंगूठे और इसके मूल भाग के मध्य भाग से यहाँ से निकलता है। इसमें एक पोजीशन बनता है कि आपकी mastishk Rekha से बिल्कुल सटते हुए निकले, ये देख लीजिए इस प्रकार से। एक कारण ये होता था, अगर इस प्रकार से दूर तक दोनों सटी ही हो तो ऐसे जातक के विषय में कहा जाता है कि विवेकपूर्ण और अच्छा जीवन ऐसे जातक समझदारी के साथ बिताते हैं। तो चलिए हम उस पर नहीं जाएंगे, हम जा रहे हैं कि ये कितने प्रकार की होती है। तो ये हो गया। अब इसमें एक स्थिति बनती है कि mastishk Rekha बिल्कुल अलग हो, बिल्कुल अलग हटके निकलती है, चूँकि उद्गम दोनों का अलग अलग हो रहा है, तो ये स्वतंत्र विचारधारा को, उन्मुक्त जीवन को दिखलाता है, इस चीज़ों को दिखला, जल्दीबाजी, हड़बड़ाहट लाइफ में हर काम में इन बातों को दिखलाता है। और सबसे अधिक अच्छी मानी जाती है जब ये दोनों रेखाएं बिल्कुल इस प्रकार से यहाँ जुटी हुई हो, मतलब दोनों का उद्गम स्थान बिल्कुल एक जगह हो, उद्गम कहने का अर्थ है निकलने का स्थान, ये सर्वोत्तम स्थिति मानी जाती है, ये लाइफ को बैलेंस करता है। ये हो गई। अब एक स्थिति इसमें बनती है कि हमारी hriday Rekha भी यदि, यदि यहाँ यहीं से निकल रही हो, ऐसी स्थिति देखने को मिलती है कि तीनों रेखाएं एक। ये स्थिति ज्योतिषी शास्त्र के अनुसार और जो देखा गया है प्रैक्टिकली अच्छा नहीं माना जाता है। तो ये हो गए उद्गम के आधार पे। अब है कि समाप्ति कहाँ हो रही है, तो ये समाप्ति इसकी यहाँ होती है। तो ये हमारा होता है केतु का क्षेत्र, या तो इसकी समाप्ति केतु क्षेत्र पर हो सकती है, इसकी समाप्ति इस प्रकार से हो सकता है कि ये इस प्रकार से घूम के जो है शुक्र क्षेत्र पर चली जाए। शुक्र क्षेत्र पर जाना ये दिखलाता है कि आपके प्रेम संबंध में प्रेम में भंग, इस शास्त्र का आता है कि प्रेम में भंग, इस प्रकार की बातें देखने को मिलती है। हो सकता है कि आपकी रेखा यहाँ तक है, इसलिए सर्वोत्तम स्थिति है यहाँ पर मणिबंध के ठीक ऊपर, बिल्कुल मणिबंध में चली जाए, ऐसी स्थिति भी देखने को प्राप्त होती है।
और कई बार रेखा जो है होती है कि आधी अधूरी रहती है, बिल्कुल छोटी रेखा है, इतनी छोटी है। तो इसमें उम्र की गणना जब करते हैं तो ऐसे जातक की उम्र जो है फिफ्टी वर्ष के आसपास आती है। तो ये हो गई समाप्ति के आधार पर। अब है आकार। आकार में हम जब देखते हैं तो इसके आकार को जब महत्वपूर्ण हो जाता है, ये कभी-कभी देखते हैं कुछ जातक की हथेली में बिल्कुल स्ट्रेट लाइन टाइप की दिखती है, एकदम सीधी रेखा, ऐसी आयु रेखा अच्छी अच्छी नहीं मतलब सामान्य मानी जाती है, अच्छी नहीं मानी जाती है। आयु रेखा जब आपको पूर्ण गोलाई के साथ हो तो वो सबसे अच्छी मानी जाती है कि इस प्रकार से आपके शुक्र क्षेत्र को घेरते हुए अगर इस प्रकार से रेखा बनती हो तो ऐसी आयु रेखा जीवन रेखा सबसे अच्छी और अच्छी मतलब अच्छे जीवन देने वाला माना जाता है। अब तो ये हो गई आकार के आधार पे, ये तीन तरह का हो गया। अब चौथा जो इसमें महत्वपूर्ण है वो बनावट के आधार पे। तो बनावट कैसी है, तो जब हम बनावट की बात करते हैं तो रेखा की बनावट देखते हैं, ये मोटी है, पतली है, लहरदार है, इस पे बहुत कुछ निर्भर करता है। तो आप बनावट सबसे अधिक महत्वपूर्ण है कि वो है कैसा। बहुत मोटी रेखा, ये रेखा आपकी जो है बहुत मोटी हो, एकदम पूरा मोटा दिख रहा है, तो ऐसा नहीं समझिए कि हमारा आयु रेखा बहुत मोटा और मजबूत है, नहीं, ये अच्छी स्थिति नहीं मानी जाती है। ये अच्छे स्वास्थ्य नहीं होने का द्योतक होता है कि आपका स्वास्थ्य और लाइफ अच्छा नहीं चल रहा है, इस बात को दिखाती है। तो बहुत मोटी या फिर बहुत मोटी के साथ साथ ये बहुत मोटी है, अब मोटी के साथ साथ बहुत चौड़ी रेखा, यह भी दिखलाता है कि आपके शरीर में आंतरिक रुग्णता है, कमजोरी है, साथ में विवादास्पद चरित्र को दिखलाता है। तो ऐसी रेखा अच्छी नहीं मानी जाती है। अब आइए इसमें तीसरी स्थिति जो बनती है, बिल्कुल पतली, बिल्कुल पतली, एकदम इस प्रकार से पतली रेखा हो तो इस प्रकार से अन्य रेखा यदि पतली है, Bhagya Rekha, सूर्य रेखा तो अच्छी मानी जाती है, लेकिन बिल्कुल पतली लाइफ लाइन भी अच्छी नहीं मानी जाती। ये कमजोरी का सूचक होता है, आपके जीवन शक्ति, जीवन शक्ति में हरासमेंट, जीवन की जो ऊर्जा है उसमें कमजोरी को दिखलाता है। साथ में एक चीज़ और देखनी है कि अन्य रेखाओं से इसका तुलना करना है, क्या हथेली में सभी रेखाएं पतली है? ऐसा तो नहीं कि बाकी सभी रेखाएं मोटी मोटी है, सिर्फ लाइफ लाइन पतली है, तो आपके शरीर की कमजोरियों को दिखला रहा है, इंटरनल कमजोरी को, स्वास्थ्य संबंधी रुग्णता को दिखलाता है। तो ये हो गई पतली रेखा। सबसे अच्छी क्या होती है? साफ सुथरी और स्पष्ट रेखा आपकी हथेली में बनती हो, बिल्कुल साफ सुथरी अच्छी, इस प्रकार से ये रेखा सबसे अच्छी और शुभ मानी जाती है। अन्य स्थिति होती है कि कई बार देखते हैं कि लहरदार रेखा होती है, ये रेखा ये सीढ़ीदार इस प्रकार से, इस प्रकार छोटी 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 रेखाओं को लिया हुआ इस प्रकार, तो ये आपके बुरे स्वास्थ्य को दिखलाता है, रुग्णता को दिखलाती है। ये लाइफ टाइम टाइम आपके शरीर में कोई ना कोई रोग व्याधि लगा रहेगा, ये इस चीज़ों को दिखलाता है। तो इस प्रकार से सीढ़ीदार जो रेखा होती है वो अच्छी नहीं मानी जाती है। कई बार ये रेखाएं पर हम देखते हैं द्वीप युक्त रेखा होती है, बीच बीच में द्वीप द्वीप बना हुआ रहता है, तो ये भी लाइफ में आपके रोग को, कमजोरियों को, लगातार रहने वाले रोग, शरीर में व्याधियों को दिखलाता है। ये अच्छा नहीं माना जाता है।
ये इसी को हम कहते हैं कि जंजीरदार रेखा, ये भी अच्छा नहीं माना जाता है। तो बिल्कुल साफ सुथरा और स्पष्ट रेखा सर्वोत्तम स्थिति को मानी जाती है, जो इस प्रकार गोलाई से गोलाई को लिए हुए साफ सुथरी और निर्दोष रेखा हो, ये सर्वोत्तम। तो रेखाएं तो हम देखते हैं कई प्रकार की होती है, चैप्टर काफ़ी बड़ा हो जाता है। आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में, धन्यवाद।